दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में सात डिग्री तक गिरा पारा, बीस शहरों में दस डिग्री से नीचे बर्फीली हवाओं से कपकपी। जी हाँ, पर्वतीय इलाकों में बर्फबारी से ठंडक लिए मैदानी इलाकों तक पहुंची उत्तरी पश्चिमी हवाओं ने बिहार में कपकपी ला दी है। पिछले 24 घंटे में मौसम के इस बदलाव से राज्य के कई शहरों का न्यूनतम पारा सात डिग्री तक गिरा है। आपको बता दें कि बिहार के 20 शहरों का न्यूनतम पारा 10 डिग्री से भी नीचे आ गया है। उत्तर और दक्षिण बिहार कोसी क्षेत्र के सभी प्रमुख शहरों के अधिकतम तापमान में भी भारी कमी की वजह से दिन में भी कनकनी रही है। पटना में न्यूनतम पारे पिछले 24 घंटों में 6.6 डिग्री तक गिरावट आई है। वहीं राजधानी का न्यूनतम पारा 7.6 डिग्री पर आ गया। गया राज्य में सबसे ज्यादा ठंडा रहा, वहां न्यूनतम पारा 5.3 डिग्री तक आ गया। इसके अलावा भागलपुर, पूर्णिया में भी न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से नीचे आ गया। मुजफ्फरपुर में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री दर्ज किया गया। पटना में दिन में भी तेज हवाओं का असर रहा और अधिकतम तापमान में 4 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। अगली बड़ी खबर, कड़ाके की सर्दी के चलते पटना के स्कूलों का समय बदला। सुबह नौ से पहले और शाम साढ़े तीन बजे के बाद नहीं चलेगी कोई क्लास। जी हाँ, कड़ाके की सर्दी के चलते पटना के सभी स्कूलों का समय बदल दिया गया है। जिला दंडाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने आदेश जारी कर जिले के सभी विद्यालयों का समय सुबह नौ बजे से शाम साढ़े तीन बजे तक कर दिया है। इस समय से पहले और बाद की सभी कक्षाओं और शैक्षणिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। बताया गया कि यह आदेश जिले में गिरते तापमान और विशेष रूप से सुबह के समय अधिक ठंड के कारण बच्चों के स्वास्थ्य और उनके जीवन पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव की संभावनाओं को देखते हुए जारी किया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि जिले के सभी विद्यालयों में सुबह नौ बजे से पहले और शाम साढ़े तीन बजे के बाद सभी कक्षाओं के लिए शैक्षणिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में फिलहाल ओमिक्रॉन का कोई मरीज नहीं। दिल्ली भेजे गए इकतीस सैंपलों की जीनोम सीक्वेंसिंग में नहीं मिला वायरस। जी हाँ, बिहार में ओमिक्रॉन के एक भी मामले नहीं मिले हैं। बिहार से दिल्ली स्थित national centre for disease control भेजे गए इकतीस सैंपलों की जीनोम सीक्वेंसिंग के बाद उसमें ओमिक्रॉन वायरस नहीं पाया गया है। इन सभी सैंपलों में डेल्टा प्लस वायरस की पहचान की गई है। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों में इसकी पुष्टि की है और बताया गया कि एनडीजीटी दिल्ली से अभी तक इकतीस सैंपलों की जीनोम सीक्वेंसिंग की रिपोर्ट प्राप्त हुई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस के जवानों को सुविधा, इलाज, पढ़ाई और बेटी की शादी पर आसानी से मिलेगा लोन। जी हाँ, बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस के अधिकारियों से लेकर जवानों तक को इलाज और बच्चों की पढ़ाई में अब पैसा बाधक नहीं रहेगा। इसके लिए जरूरत होने पर उन्हें ऋण मिल सकेगा। यह ऋण बैंक या सरकार से नहीं बल्कि उनके द्वारा जमा किए जाने वाले मामूली राशि से ही दिया जाएगा। अधिकतम एक लाख रुपए तक ऋण कम पर ब्याज पर उपलब्ध कराने को लेकर सशस्त्र पुलिस मुख्यालय द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। कौन अधिकारी कितने तक का ऋण स्वीकृत कर सकते हैं, इसके लिए कौन से कागजात जरूरी होंगे, इसकी एक निर्धारित प्रक्रिया भी तय कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, मांझी के खिलाफ सड़क पर उतरा ब्राह्मण समाज, फूका पुतला, कहा कभी नहीं करेंगे माफ। जी हाँ, अपने बयानों को लेकर हमेशा चर्चा में रहने वाले बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के खिलाफ ब्राह्मण समाज के लोग सड़क पर उतर गए हैं। गया में ब्राह्मण एकता जिंदाबाद के बैनर तले लोगों ने विष्णुपद मंदिर से आक्रोश मार्च निकाला और मांझी का पुतला फूका। पांडा समाज ने यहाँ तक कहा है कि जीतन राम मांझी ने न सिर्फ ब्राह्मणों का बल्कि सनातन धर्म के विरोध में शर्मनाक बयान दिया है। मांझी का बयान बर्दाश्त के काबिल नहीं है, हम लोग इसका पुरजोर विरोध करते हैं। इसके साथ ही यह घोषणा करते हैं कि जीतन राम मांझी के मरणोपरांत उनके श्राद्ध से लेकर अन्य किसी भी कार्यक्रम में गया का कोई भी पांडा और ब्राह्मण समाज शामिल नहीं होगा। इतना ही नहीं, मृत्यु के पश्चात होने वाले पिंडदान कार्यक्रम में भी गया के पांडा शामिल नहीं होंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार के प्रारंभिक शिक्षकों के तेरह हजार पदों के लिए काउंसलिंग की समय सारणी जारी। जी हाँ, शिक्षा विभाग ने प्रारंभिक शिक्षक पदों पर नियुक्ति के लिए तृतीय चक्र की काउंसलिंग की समय सारणी सोमवार को जारी कर दी है। ग्यारह दिसंबर को पंचायत चुनाव की चल रही प्रक्रिया के चलते स्थगित काउंसलिंग के नई तिथि की जानकारी शिक्षा मंत्री विजय कुमार ने दी है। तृतीय चक्र के तहत करीब चौदह सौ प्रारंभिक शिक्षक नियोजन इकाइयों में तकरीबन तेरह हजार शिक्षक पदों पर नियुक्ति के लिए योग्य अभ्यर्थियों का अंतिम रूप से चयन किया जाना है। दो चक्र की काउंसलिंग जुलाई और अगस्त माह में संपन्न हो चुकी है और इसमें करीब अड़तीस हजार अभ्यर्थी चुने जा चुके हैं। विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार द्वारा घोषित कार्यक्रम के मुताबिक 17 जनवरी से 28 जनवरी के बीच यह आयोजित की जाएगी। नगर निकायों में 17 जनवरी को सामाजिक विज्ञान, 18 जनवरी को गणित विज्ञान एवं भाषा, जबकि 19 जनवरी को पहले से पांचवीं के लिए शिक्षकों का अंतिम चयन होगा। अगली बड़ी खबर, राज्य में जल्द दूर होगी बालू की किल्लत, सरकार उठा रही है ये कदम। जी हाँ, प्रदेश में बालू की किल्लत से लटके निर्माण कार्य में तेजी आएगी। सरकार इसके लिए गंभीर है और आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। अगले साल जनवरी से बालू की किल्लत दूर हो जाने की संभावना है।
सरकार के आदेश पर राज्य में दूसरे चरण में आठ जिलों में स्थित एक सौ इक्यानवे बालू घाटों की नीलामी की प्रक्रिया शुरू हो गई है। रविवार को पहले दिन अस्सी बालू घाटों की नीलामी की गई। बाकी 111 बालू घाटों की नीलामी प्रक्रिया सोमवार को संपन्न की गई। दूसरे चरण के तहत वैशाली, अरवल, नवादा, बांका, किशनगंज, बक्सर और बेतिया में बालू की नीलामी प्रक्रिया शुरू की गई। यह नीलामी घाटों के क्लस्टर के रूप में संचालित की जा रही है ताकि बड़े निवेशक भी बोली लगा सके। सफल बलिदाताओं के वर्क ऑर्डर लेने से पहले पेशगी के तौर पर राशि देनी होगी। बताते चले कि बिहार में बालू की कीमत में काफी बढ़ोतरी हो गई है। इसकी वजह यह है कि अवैध खनन पर रोक लगाने के लिए सरकार ने बालू घाटों पर चल रहा खनन पर रोक लगा दिया था। बालू घाटों की नीलामी के बाद माना जा रहा है कि सरकार के इस कदम से बालू की कीमत नियंत्रित होगी। बड़ी खबर, दसवीं के बाद सीधे यह कोर्स दिलाएगा नौकरी, बिहार सरकार और टाटा टेक्नोलॉजी में हो गई है करार। जी हाँ, बिहार के सभी आईटीआई को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने की योजना पर तेजी से अमल हो रहा है। अगले साल से छह नए कोर्स आरंभ होंगे। यह कोर्स नई एडवांस टेक्नोलॉजी पर आधारित होंगे जो युवाओं को बेहतर रोजगार दिलाने में मदद होंगे। ये कोर्स आर्क वेल्डिंग व औद्योगिक रोबोटिक्स, इलेक्ट्रिक वाहन प्रशिक्षण, आईटीआई और डिजिटल इंटरमेशन, मशीनिंग तथा विनिर्माण एडवाइजरी, आईटी और डिजाइन, सभी प्रकार की मरम्मत और रखरखाव, आधुनिक प्लम्बिंग में ट्रेनिंग से जुड़े हैं। आपको बता दें कि ऑनलाइन ट्रेनिंग के साथ साथ फिजिकल ट्रेनिंग की व्यवस्था होगी। टाटा टेक्नोलॉजी सभी आईटीआई को ट्रेनर के साथ सहयोग करेगी और नए अपग्रेड टूल्स एवं पाठ्यक्रम बनाने में मदद करेगी। साथ ही अब आईटीआई के प्रबंधन एवं संचालन के लिए प्रबंध समितियों का गठन अनिवार्य किया जा रहा है। अगले सत्र से सरकारी आईटीआई में छह नए कोर्स, हर आईटीआई में अनुदेशकों की संख्या बढ़ाई जाएगी। आईटीआई कोर्स सरकारी और निजी नौकरी दिलाने के साथ ही रोजगार दिलाने में भी मददगार है। यह कोर्स दसवीं पास कराने के बाद किया जा सकता है। इसके लिए बिहार राज्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा परिषद प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा आयोजित करता है। सरकारी आईटीआई में बेहद कम खर्च पर गुणवत्ता युक्त शिक्षा प्राप्त की जा सकती है। आईटीआई ट्रेनिंग करने वालों की डिमांड हर जगह है। अगली बड़ी खबर, बिहार की जीविका दीदिया सीएम नीतीश कुमार के समाज सुधार यात्रा की ब्रांड एम्बेसडर, जाने इसके मायने। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समाज सुधार यात्रा के तहत प्रदेश के जिलों में जाएंगे और शराबबंदी समेत कई अन्य योजनाओं की समीक्षा करेंगे। 22 दिसंबर को चंपारण से शुरू होने वाले ये यात्रा जनवरी में पटना आकर संपन्न होगी। इस दौरान मुख्यमंत्री जनसभाओं को भी संबोधित करेंगे। सीएम के इस समाज सुधार यात्रा का ब्रांड एम्बेसडर जीविका दीदियों को बनाया गया है। बिहार में करीब जीविका दीदियों की संख्या करीब सवा करोड़ से अधिक है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इस समाज सुधार यात्रा में जीविका दीदियों को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अपने यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री जनसभा को संबोधित करने के साथ ही जीविका दीदियों से भी मिलेंगे। बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर जिले में शराबबंदी, दहेज प्रथा और बाल विवाह समेत कई और महत्वपूर्ण मामलों की समीक्षा करेंगे। इन कामों में जीविका दीदियों के बड़े नेटवर्क का लाभ मिल सकता है। अगली बड़ी खबर, बिहार में जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल खत्म, रात 10 बजे के बाद काम पर लौटने की घोषणा। जी हाँ, बिहार में जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल खत्म हो गई है। कल रात 10 बजे के बाद काम पर लौटने का जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन ने घोषणा कर दी है। जूनियर डॉक्टर की घोषणा का विभिन्न अस्पताल प्रशासन ने प्रशंसा है। दरअसल पांच सूत्रीय मांगों को लेकर जूनियर डॉक्टरों ने कार्य बहिष्कार कर दिया था। जूनियर डॉक्टर के कार्य का बहिष्कार करने से पीएमसीएच समेत सभी नौ मेडिकल कॉलेजों में ओपीडी सेवा प्रभावित हो गई थी। हालांकि कल कार्य बहिष्कार का पहला दिन होने के कारण उतना असर नहीं देखने को मिला, लेकिन लंबा चलता तो हाहाकार मच जाता। अगली बड़ी खबर, अब पटना में सीएनजी मिनी बसों से आसान होगा सफर। परिवहन विभाग ने तैंतालीस मिनी बसों को दी हरी झंडी। अब पटना में प्रदूषण की मार होगी कम। जी हाँ, अब पटना शहर में दौड़ रहे डीजल बसों से प्रदूषण जहर नहीं निकालेगा। डीजल वाले मिनी बसों की जगह सीएनजी बसें ले लेगी। परिवहन विभाग ने पटना नगर निगम क्षेत्र में चल रही निजी मिनी डीजल बसों की जगह सीएनजी बसों को चलाने का निर्णय लिया है। इसके लिए निजी डीजल मिनी बसों को नए सीएनजी मिनी बसों में कन्वर्ट कराने के लिए आए 50 आवेदनों में से तैंतालीस का चयन जिला स्तरीय चयन समिति ने किया है। नई सीएनजी बसों का परिचालन नगर सेवा के निर्धारित रूटों पर किया जाएगा। हर बस एक रंग एक ही डिजाइन की होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में शराबबंदी पर ऐतिहासिक केस, बेटे के खिलाफ गवाही देने कोर्ट पहुंची मां, दिलाई पांच साल की सजा। जी हां, शराब पीकर अपने माता पिता के साथ मारपीट किए जाने के एक मामले में आरा के चतुर्थ अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश विभूधन यादव ने सोमवार को ऐतिहासिक फैसला सुनाया। शराब पीकर हंगामा करने के आरोप में मां द्वारा दर्ज कराए गए एफआईआर के आधार पर शराबी पुत्र को पाँच साल के सश्रम कारावास की सजा सुनाई गई। इसके अलावा एक लाख रुपए का अर्थदंड भी लगाया गया। अगली बड़ी खबर, बिहार के सिपाही भर्ती में फिटनेस घोटाला, 35 अनफिट कैंडिडेट तीन माह में फिट हो गए। दिक्कतें ऐसी थी जो कभी ठीक ही नहीं हो सकती। जी हाँ, बिहार में सिपाही भर्ती में फिटनेस घोटाला मामला सामने आया है। एक बार जिन कैंडिडेट्स को अनफिट घोषित कर दिया गया, तीन माह बाद उन्हें को फिट कर दिया गया है। एक बार अनफिट और दोबारा फिट करने के कारण की जांच में बड़ा खुलासा हुआ है। केंद्रीय चयन परिषद ने इसके लिए हुई मेडिकल जांच पर सवाल खड़ा करते हुए अब उच्च स्तरीय फिटनेस जांच का आदेश दिया है। अब पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के अधीक्षक की अध्यक्षता में बोर्ड बनाकर कैंडिडेट्स की मेडिकल जांच कराई जाएगी। आपको बता दें कि जिन कैंडिडेट को अनफिट किया गया था उसमें डिफेक्टिव कलर विजन, दोनों घुटनों का आपस में सटना, आंखों की साइड ठीक नहीं होना, right side eye hydrocele, left side eye hydrocele, defective vision, perforation, perforation ear, कान की समस्या, सुनाई कम देना जैसी बीमारियां उपलब्ध थी।
बड़ी खबर, टेक्नीशियन के 641 पदों पर भर्ती, बड़े वैकेंसी से जुड़े डिटेल। जी हाँ, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने टेक्नीशियन के पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार आईएआरआई के आधिकारिक वेबसाइट I A R I dot R A C dot in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विभाग की ओर से इन पदों के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 जनवरी 2022 तक है। इस भर्ती प्रक्रिया के ज़रिए कुल 641 पदों को भरा जाएगा। खास बात यह है कि इसमें न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता दसवीं पास रखी गई। आज के लिए आपका सवाल बताए कि राज्य के सभी स्कूलों में पटना के जैसे स्कूल के टाइम में बदलाव करना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।
आई है।